एक दुकानदार अपने सामान को क्रय मूल्य से 20 परसेंट अधिक अंकित करता है, अपने ग्राहकों को धोखा देने के लिए वो अंकित मूल्य पर बीस पर, दस परसेंट की छूट देता है और गलत वजन का भी प्रयोग करता है, एक किलो की जगह पे 800 ग्राम ही करता है। अब देखो, मान लो कि उसका जो क्रय मूल्य था सौ रुपये था, तो उसका एमआरपी कितना हो जाएगा आपका एक सौ बीस रुपये, क्योंकि बीस परसेंट अधिक अंकित कर रहा है। और इससे बोल रहा है कि भाई दस परसेंट का मैं छूट भी दे रहा हूँ, यानी कि सेल कितने में कर रहा होगा नब्बे बटे सौ। यानी कि एक्चुअल में वो कहना ये चाह रहा है, उसका ये हो रहा है कि सौ के सामान को बीस परसेंट अधिक यानी कि एक सौ बीस अंकित कर रहा है और फिर इस पर दस परसेंट छूट देकर नब्बे में बेच रहा है। तो सिंपल आप ये देखो कि सौ के सामान को एक सौ आठ में बेच रहा है, एक तो यहाँ पर उसने प्रॉफिट कमाया, उसके बाद ये 800 ग्राम ही तोल रहा है किसके जगह पे, 1000 ग्राम के तोलने की जगह पर। तो अगर मैं तीन जीरो यहाँ से काटूँ तो तीन जीरो ये कट जाएगा आपका, दस आठ है कितना हो जाएगा अस्सी, या फिर इसको ऐसे भी कर सकते हो ना, काटोगे तो बारह नौ एक सौ आठ, दस की वैल्यू को बारह में सेल करा कितने का प्रॉफिट हो रहा है टू अपन में टेन का इंटू सौ, तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये कितना हो जाएगा आपका बीस परसेंट। एक मिनट एक मिनट, कहीं दिक्कत हो जाएगा, हाँ दिक्कत हो जाएगा ना, बारह से थोड़ी कटेगा ये भाई, बारह से तो ये नहीं कटेगा, बारह नौ एक सौ आठ होता है। अगर मैं चार से काटूँ तो चार दूनी के आठ हो जाएगा, चार दूनी के आठ और चार सत्ते अट्ठाईस, यानी हम कह सकते हैं कि बीस के सामान को सत्ताईस में सेल कर रहे हैं, बीस के सामान को कितने में बेच रहे हैं, सत्ताईस में सेल कर रहे हैं, यानी किसका प्रॉफिट हो रहा है, सात का प्रॉफिट हो रहा है, किस पर, बीस पर। तो कितना हो जाएगा भाई आपका पैंतीस परसेंट। तो टोटल प्रॉफिट कितना हो रहा है उसे पैंतीस परसेंट का हो रहा है, ऑप्शन नंबर फोर।